हेलो एवरिवन राधे राधे टू आल अफ यू तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत प्यारा सा मेकप टुटोरियल इस्वेशली फॉर वर्ट सावित्री यार जैसे कि अभी 6 जून को आने वाली है वर्ट सावित्री तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ये एक लुक आप लोगों के लिए लेकर आऊं यहां पर मैंने अपने वर्ट सावित्री की पूझा करने के लिए जो लुक रखा आए वो कुछ इस तरह से है सबसे पहले मैंने यहां पर अपनी इसकिन को कर लिया है त्यार मेटप के लिए मैंने मॉस्टराइजर लगा लिया और लगा रहे हूं कंसीलर दैन में लगाऊंगी फाउंडिशन तब तक कर लेते थोड़ी सी बात चलो तब तक हम लोग यह जान लेते कि वर्ट सावित्री का व्रत कब का है और क्यूं मनाया जाता है यह वर्ट सावित्री का व्रत जेस्ट मा के कृष्ण पक्षी की अमावस्या सब्सावित्री का व्रत को मनाया जाता है इस दिन सभी वर्ट सावित्री के व्रत को पूड़ा करती है advertised में जो पूजा की जाती हम विश मांगते हैं कि हमारे पती की उम्र बहुत लंबी हो जाए जरूरी जानकरी तो हमारी हो चुकी है पूरी अब चलते हैं थोड़ा सा फोकस करते हैं अपने मेकप की तरफ ओके क्योंकि अब लंबी उम्र की बात की जारी है अपने पती की तो पती को खुश रखना भी त और मैंने यहां पर फाउंडेशन अच्छे से कर लिया है अपने स्किन में मेरी स्किन में पूरी तरीके से ब्लेंड हो चुका है और वह अनीवद बहुत मोटा मतलब की बहुत भारी टाइप फील होने लग जाता है तो अब जहां जहां हमारे मांट एरिया उन पर हम थोड़ा सा लगाएंगे हाइलाइटर मतलब अपनी इसकिन से टू टोन लाइट कंसीलर जिससे आपको एक ऐसा एल्यूजिन क्रेट हो जाएगा कि जैसे आ पैयरे पैयरे रिचुछ की वजजे से ही जानी जाती है कि इस तरह के फास्त आना मतलब एक अलग सा करेज अलग सी कुशी अपने मन में होती है कि फास्ट भी रखना है और अच्छे से रेडी भी होना है मतलब बहुत अलग अलग तरीके से कि मुझे नहीं लगता कि other countries में भी ऐसा होता होगा क्योंकि अपने इंडिया में छोटी से छोटी चीजों में यार इतनी जादा खुशियां डून लेते हैं तो मतलब मन करता है कि ब हमारे उपर वेट कितना भी हो जाए बट खुशी हमारी इसी वे कि हम अच्छे लग रहे हैं एक अलगी खुशी मिल जाती है और व्रत रखना तो हमारे कल्चर है यार तो ठीक है मतलब प्रेयर करना व्रत रखना यह तो पार्ट आफ लाइफ यही सब चीजे मैं अपने ध् है कि सबी लोग मेक अप देखते हैं या फिर सब के लिए ही जो यह वीडियो उन लोगों के लिए होती है जो बिलकुल बिगनर्स होते हैं या फिर जिसको मेक अप नहीं आता या फिर वो सोचते कि या ठीक है आप हमारे पास में मतलब हमें नहीं पता कि कैसे step by step करना है तो उन लोगों को बहुत हेलप मिलती है और अगर आप लोगों को मेरे इस तरह के टुटोरियल शूट करने के बाद थोड़ी सी भी हेलप मिलती है ना तो रियली यह मेरे लिए काफी मदब बहुत अच्छी बात है कि जिसको मैं बहुत पॉजिटिव लोंगी कि हाँ मेरा मेरी मे दूसरों के लिए काम आ रही है आप लोगों की तो त्यारियां स्टार्ट होई गई होंगी जोरो शोरो से वट्सावित्री के लिए एक अलग excitement होती है ना यार की new sari new dresses और प्यारा सा make-up करना है सुबह से लेकर शाम तक मतलब एक fast रखना है हर किसी को अलग एक खुशी होती है बिल्कुल वह खुशी बरकरार रखनी चाहिए जैसे कि मेरे को अभी खुशी मिल रही है मेरे blush को लगा करके अभी मैं blush लगा रही हूं मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूं कि यार मेरे साथ में है ये पता नहीं यार जो खुशी फील करती हो अपने आप में मेरे को बहुत अच्छी लगती है वो इसी तरीके से आप लोग भी बहुत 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 जादा खुश रहा करो और चलो बाते तो करते ही रहेंगे हम अभी कर लेते हैं थोड़ा सा eyebrows को सेट क्यूंकि देखो यार जब हम लोग eyebrows सेट करते हैं लोग बोलते हैं कि यार फेक लगने लगती है फेक पता उन लोगों की लगने लगती है जो अपनी जो eyebrows का color है उसको छोड़के different मतलब की dark color पे चले जाते हैं जैसे कि black color उन्होंने select कर लिया तो उनकी eyebrows कही ना कही फेक लगने लग जाती है बट अगर आपकी जिस color की eyebrows है आपने feeling भी उसी color से की है तो आपकी eyebrows कभी भी फेक नहीं लगेंगी आप वारी आती है थोड़ा सा eyes पे work करने की तो मैं यहाँ पर लगा रही हूं concealer light color का light color का concealer friends इसलिए लगाते हैं ताकि जब भी हम मतलब कोई भी color पिक करें eyes के उपर light से light color कोई पिक करें तो वह भी color हमारा बहुत अच्छे से visible हो जाए और सबसे बड़ी चीज आज के makeup में पता है क्या खास है आज ना हम जो भी अपने eyes पे makeup करेंगे ना मतलब उसमें ना बहुत कुछ ऐसा नहीं है कि हमने four time five time किसी भी चीज की coating किये नहीं हम अपनी finger से sides corner पे जाके dark color पिक करेंग दोनों eyes के corner पर इस चीज का ध्यान देखना है कि जो हमारी eyebrows होती है तो eyebrows का last corner और हमारी eyes जहां पर last corner finish होता है उसको बिल्कुल टच करती होई हो नीचे ताकि हमारी दोनों eyes उपर नीचे ना दिखें और मैंने बीच में लगाया है बिल्कुल light color ठीक है light color golden color मतलब वह golden भी न type color था जो कि मैंने यहां पर पेक किया और वही जो dark brown जो मैंने finger से उपर लगाया अब मैंने क्या किया under eyes भी वही dark brown color लगाया क्यूंकि मेरे को यहां पर काजल या फिर liner नहीं लगाना था विकर्स मेरी eyes पर बिल्कुल shoot नहीं करता मुझे ऐसा लगता है कि मेरी eyes मतलब थोड़ा hooded eyes है तो अगर मैं काल जल लगा लेती हूं और या फिर eyeliner लगाती हूं तो मेरी eyes और भी ज़दा छोटी लगने लग जाती है तो इसलिए मैंने यहां पर काजल liner नहीं लगाया है बस एक dark brown sheet के साथ में black eyeshadow लेके थोड़ा सा बस उसको smudge किया है अब मैंने अपनी nose को कर लिया contour अब बारी आती है lips की तो मैं यहां पर मेरे पास में orange color का lip liner नहीं था तो मैं अपने eyeshadow palette से ही orange color का lip liner और लेकर ही orange color मैंने लगाया और वही orange color से मैंने यहां पर lipstick लगाई है lipstick कैसे लगाई मैंने सबसे पहले eyeshadow को orange eyeshadow को अपने lips पे अच्छे से लगाया उसके बाद मैंने यहां पर क्या लगाया highlighter के लिए थोड़ा सा oil based highlighter लगाया दैन मुझे वो color मिल गया जो मुझे actually चाहिए था so कैसा लगा मेरा final look कि मुझे बुराऊ में थना यहां अ Alg किया लगा यहाई कि मुझे येकश बखका Base दो पर लगा हा है